ओंदंदंग बत्ये नमा प्रोफेशनल और पाइनेशनल लाइप की अगर हम बात करें तो आपके लिए जो साल है 2016 ये कुछ होप्स लेकर आएगा कुछ आशाय लेकर आएगा आपके लिए जो लोग बिजनसमें हैं वेबसाइल में हैं तो आपको ये लर्न करना होगा ये तीखना होगा कि कैसे आप कलीक्स के साथ फ्लेक्जिबल हों उनके साथ रिजेड नहीं हो कैसे उनको आपको हैपी रखना है अचा सेप्टेंबर का जो महीना है सेप्टेंबर के बाद आपके लिए औस्पीशल टाइम आएगा और आपको प्रमोशन भी मिलेगी आपका फाइनिशल स्टेटस जो है इस साल के पहले हिस्से में यानि कि शुरुवाती जो पीरियर्ड है उसमें थोड़ा सा ट्रबल सम रहेगा लेकिन आप अपनी फाइनिशल स्किल से सब मैनेज कर लेंगे यार का जो दूसरा हिस्सा है जो सेकिन पार्ट है उसमें आप फाइनिशल स्टेबिलिटी भी फील करेंगे और आपको इन्वेस्ट करने के लिए आपके पास इनफ अमाउंट है इनफ मनी होगा लेकिन कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप financial expert की सला लेना बिल्कुल न भूले लव और relationship की बात करते हैं तो यह जो साल है यह आपके लिए significant life लेकर आएगा लेकिन जो couples हैं उनका relationship थोड़ा सा troublesome रहेगा और आपका break up भी हो सकता है कुछ जो couples हैं उनका जो relationship है वो इसको second chance देने के बारे में भी सोच सकते हैं लेकिन अगर आप married हैं तो please आपसे request है की अपनी love life में जो भी आपके differences हैं आप उनको thought out कर ले नहीं तो बहुत ज़ादा दिक्कत भी हो सकती है और आपको आप दोनों partners को यह समझना होगा की किसी एक का compromise करना बेहत जरूरी है नहीं तो divorce की नौ बता सकती है आपने अपनी ego को भी side में रखना होगा अगर आप single हैं और आप अपना soul में ढून रहे हैं तो आपको अपने looks पर थोड़ा सा work out करना होगा और साल का जो end है साल के end तक आपका special partner आपका soulmate आपको मिल सकता है आपको बिलकुल न छोड़ें अचा year का जो second part है second quarter में आप थोड़ा सा आपको अपनी patience रखने की आपको जरुत होगी क्योंकि ये आपको जो serious troubles हैं उन में वो pause लेकर आएगा उन से आपको बचाएगा emotionally आप strong रहें और दोस्तों please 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 do not give up चाहे कुछ भी हो जाए अपने partner को work की वज़े से बिलकुल ignore न करें आप उसको थोड़ा सा वक्त भी दें health पर आते हैं health के मामले में शुरू में आपकी जो energy है वो peak पर रहेगी लेकिन जैसे जैसे साल बीतेगा आप थोड़ा सा tired और troublesome फील करेंगे दोस्तों आप एक कहावत है जिससे आप strong believer है की work hard and party harder अपने काम से आप बेहर प्यार करते हैं और लोग आपको work alcoholic के नाम से भी जानते हैं work place पर over stress आपकी help पर adverse effect आप सकती है तो please आप rest करें और घर पर थोड़ा सा आराम भी करें smoking और drinking जैसी addictive जो habits हैं उनसे आप बचें और हो सकता हो तो meditation भी करें आपको meditation classes भी जाइन कर सकते हैं travel के लिए देखा जाए तो यह जो साल है यह आपके लिए अच्छा रहेगा और आपको world tour की opportunities मिल सकती है अपने ideas को shape दे और आपको abroad में company खोलने के chances भी मिल सकते हैं अगर आप job में हैं तो आपको project based पर दूसरी country में shift होने का chance मिल सकता है लेकिन सिर्फ short period के लिए newly married couples romantic place पर जाकर enjoy करेंगे और जो students हैं अगर आप studies के लिए बहाँ जाकर study के लिए plan कर रहे हैं तो आपको visa मिल जाएगा family और social life की हम बात करते हैं तो आप अपनी छोटी बड़ी जरूरतों के लिए अपनी family पर dependent हैं दोस्तों now it is high time to be family man इसके आपार्ट आप अपने partner को emotional support दें और आपका जो social circle है उसमें जो आपके friends हैं उनके साथ आपका bond strong होगा लेकिन कुछ cunning people की हैं जिनसे आपको दूरी बनाए रखनी होगी किकि वो आपके पीच पीचे छुरा भौग सकते हैं दोस्तों नए friends की वज़र से नए दोस्तों के कारन आप पुराने दोस्तों को बिलकुल न भूले और आप अपने friends के साथ refreshing trip भी प्लान करेंगे और आप अपने दोस्तों के साथ प्लान करेंगे